गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के the Hindu editorial vocabulary की। vocabulary से आज का पहला वर्ड है ज्यूरिस्प्रूडेंस। ज्यूरिस्प्रूडेंस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। ज्यूरिस्प्रूडेंस का मतलब होता है हमारी जो न्याय व्यवस्था होती है, हमारी न्याय व्यवस्था, न्याय प्रणाली, न्याय शास्त्र या फिर हम बोल सकते हैं धर्मशास्त्र, तो उसे english में बोला जाता है ज्यूरिस्प्रूडेंस। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं लॉ, लेजिस्लेशन, प्रेसिडेंट, कैनन और कोड। एंटोनिम्स हैं अबॉर्शन, बैन, ब्लाइंडनेस और एम्बार्गो। एग्जाम्पल देख लीजिए, the great problem for jurisprudence to allow freedom while enforcing order. तो न्यायशास्त्र की, न्याय प्रणाली की थोड़ी सी प्रॉब्लम की बात की गई कि सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि उनको और लॉ एंड ऑर्डर भी मेंटेन करना होता है और फ्रीडम भी देनी होती है, ऑर्डर भी एनफोर्स करना होता है, साथ में स्वतंत्रता भी, फ्रीडम भी प्रदान करनी होती है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम न्याय व्यवस्था की, न्याय प्रणाली की यही होती है। अगला हमारा शब्द है एजुडिकेट। एजुडिकेट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एजुडिकेट का मतलब होता है किसी केस का निर्णय सुनाना, मतलब फैसला करना, किसी का जजमेंट सुनाना, फैसला सुनाना, निर्णय करना, उसे बोला जाता है एजुडिकेट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं जज, डिसाइड, सेटल, अंपायर। एंटोनिम्स है डेफर, इग्नोर, जर्नी और अवॉइड। एग्जाम्पल देख लीजिए, the courts adjudicate all disputes and offences. तो न्यायालय की बात की गई है कि कोर्ट ने सारे जो डिस्प्यूट थे, सारे जो ऑफेंसेस थे, उनके मामले में फैसला सुनाया, अपना निर्णय सुनाया। अगला हमारा शब्द है डेप्रिकेटेड। डेप्रिकेटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डेप्रिकेटेड का मतलब होता है किसी का अपमान करना, निंदा करना, किसी की अपमानित करना किसी को, या फिर किसी के विरोध में कहना, उसे बोला जाएगा डेप्रिकेटेड। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डेनिग्रेट, डिक्राई, क्रिटिसाइज, कंडेम और डेप्रिकेट। एंटोनिम्स हैं प्रेज, अप्रूव, अपलॉड और कॉम्प्लीमेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, ही deprecated the law quality of entrance to the profession. तो उसमें किसी व्यक्ति की बात हो रही है कि किसी, अ, व्यापार में, किसी तरह के पेशे में जो नए-नए लोग आते हैं, एंट्रेंस होता है किसी भी क्षेत्र में नया प्रवेश करने वाला व्यक्ति, तो उसने, किसी व्यक्ति ने ये आलोचना की, ये निंदा की कि उनकी, अ, क्वालिटी, उनकी गुणवत्ता पे जो नए-नए लोग आ रहे थे व्यवसाय में या किसी तरह के प्रोफेशन में, उनकी क्वालिटी पे उसने प्रश्न चिन्ह लगाए, उनकी योग्यता के लिए उसने क्या किया, निंदा की उनकी, या फिर प्रश्न चिन्ह लगाया उनकी योग्यता पर, या उनको निंदित किया। अगला हमारा शब्द है डिस्कंसर्टिंग। डिस्कंसर्टिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। डिस्कंसर्टिंग का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि हमें चिंता में डाल दे, परेशानी में डाल दे, उसे बोला जाता है डिस्कंसर्टिंग। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं अपसेटिंग, डिस्टर्बिंग, कंफ्यूजिंग और अनसेटलिंग। एंटोनिम्स है कन्फ्रंटिंग, प्लीजिंग, एफेबल और अम्यूजिंग।
एग्जाम्पल देख लीजिए, she was disconcerted when everyone stop talking and looked at her. किसी महिला की बात हो रही है, लड़की की बात हो रही है कि वो एकदम से थोड़ी सी चिंता में नजर आई, परेशानी में नजर आई, जब सबने बात करनी बंद कर दी और सभी उसकी तरफ झांकने लगे या देखने लगे। अगला हमारा शब्द है रेवोकेशन। रेवोकेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। रेवोकेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ को निरस्त करना, खंडन करना, किसी चीज़ का कैंसिल करना, किसी तरह का कोई नियम या कानून है या कोई भी चीज़ है, समझौता है, किसी तरह की मीटिंग है, तो उसको रिवोक करना, खंडन करना, निरस्त करना, उसे बोला गया है रेवोकेशन। रेवोकेशन के सिनोनिम्स है अनलमेंट, रिपील, कैंसलेशन और विड्रॉल। एंटोनिम्स अप्रूवल, सैंक्शन, एक्सेप्टेंस और एक्रेडिटेशन। एग्जाम्पल देख लीजिए, the revocation of a law, तो किसी तरह के लॉ की, कानून की निरस्त करने की, खंडन करने की बात कही गई है। अगला हमारा शब्द है कंसाइज। कंसाइज यहाँ पे नाउन की तरह, माफ कीजिए कंसाइज नहीं है, माफ कीजिएगा, कॉन्शियंस है। कॉन्शियंस, कॉन्शियंस होती है हमारी बुद्धि, जो हमें ये बताती है यदि हम, हम, हम कोई काम करें तो हमें जो ये बताती है कि हम ये सही काम है या गलत काम है। कोई भी हम काम करें तो थोड़ा सा हमारा मन बोलता है कि हम क्या कर रहे हैं, सही कर रहे हैं या गलत कर, कर रहे हैं। तो वो जो हमारी बुद्धि होती है, स्वविवेक जो होता है, अच्छे बुरे का ज्ञान होना, उसे बोला जाता है कॉन्शियस। कॉन्शियस के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं स्क्रूपलस, मॉरल्स, माइंड, मॉरलिटी और एथिक, एथिक्स। एंटोनिम्स है इमोरालिटी, इनसेंसिबिलिटी, अनअवेयर और रिस्ट्रिक्टेड। तो ये एंटोनिम्स थे कॉन्शियस वर्ड के। कॉन्शियस का आप एग्जाम्पल भी देख सकते हैं कि सही या गलत होने का हमारे अंदर समझ होना, गिल्टी होने की भावना, समझ। अगला हमारा शब्द है कॉन्सिक्वेंसेस। कॉन्सिक्वेंसेस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब होता है किसी भी काम का, किसी भी प्रोसेस का कोई नतीजा आना, या किसी भी चीज़ का कोई महत्व हम दिखाना चाह रहे हैं, किसी भी चीज़ का परिणाम आना, हमारे किए गए काम का रिजल्ट आना, नतीजा आना, कोई फल, उसे बोला जाता है कॉन्सिक्वेंसेस। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं इम्पैक्ट, इफेक्ट, रिजल्ट और आउटकम्स। एंटोनिम्स है एंटीसीडेंट्स, बिगिनिंग, ओरिजिन और रीजन। एग्जाम्पल देख लीजिए, many people may lose their jobs as a consequence of recent poor sales. तो ये बात कही गई है कि जिस तरह से भी रिसेंटली बहुत सेल्स में, बिक्री में बहुत ज़्यादा जो कमी आई है, जिसके प्रभाव से, जिसके कारण की, जिसके नतीजे से क्या हो सकता है, काफ़ी सारे लोग अपनी नौकरियों से हाथ धो सकते हैं, मतलब उन्हें अपनी नौकरी गंवाने का डर है, वो अपनी नौकरी मतलब जाने का उन्हें डर होगा। बहुत सारी, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनकी नौकरी चली जाएगी। अगला हमारा शब्द है एपेक्स। एपेक्स यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। एपेक्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उसके टॉप मोस्ट पॉइंट पर होना, शिखर बिंदु पर होना, या ऐसी कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। इसका यूज़ होता है एडिटोरियल में अक्सर जब हाई कोर्ट की बात होती है, सुप्रीम कोर्ट की जब बात होती है, तो सर्वोच्च न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी में, तो उसके लिए ये यूज़ होता है वर्ड एपेक्स कोर्ट।
सिनोनिम्स आप देख सकते हैं peak, acme, summit, pinnacle. Antonym से बॉटम, नाडिर, बेस और फुट। एग्जाम्पल देख लीजिए, at the apex of the party was its central committee. तो किसी की, किसी तरह की राजनीतिक पार्टी या किसी तरह भी दल की बात की गई है, जो उस दल का जो सर्वोच्च उसकी ऑर्गेनाइजेशन या कमेटी था वो क्या था, सेंट्रल कमेटी था, जो उसको नियंत्रित करता था। वो क्या थी, सेंट्रल कमेटी थी जो उस संस्था को, उस किसी भी तरह के दल को कंट्रोल करती थी, नियंत्रित करती थी। अगला हमारा शब्द है मिसचीफ। मिसचीफ यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। मिसचीफ का मतलब होता है थोड़ी सी शरारत करना किसी के साथ, किसी तरह की, जैसे बच्चे शरारती होते हैं, नटखटी होते हैं, तो वो शरारत शरारतें करते हैं, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड आप समझ लीजिएगा मिसचीफ। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं नॉटीनेस, मिसकंडक्ट, इंजरी, मिसबिहेवियर और हार्म। एंटोनिम्स है ओबीडियंस, हेल्प, बेनिफिट, असिस्टेंस और एडवांटेज। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the children in class nine are always getting into mischief. तो ये क्लास नाइन की बात की गई कि उसमें जो पढ़ते हैं बच्चे वो काफ़ी शरारती हैं, काफ़ी सारी शरारतें वो करते हैं, इस तरह से नटखटपन वो करते हैं। अगला हमारा शब्द है सर्कमस्क्राइब्ड। सर्कमस्क्राइब्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। सर्कमस्क्राइब्ड का मतलब होता है किसी चीज़ को घेरा लगाना, हम ऐसे बोल सकते हैं किसी चीज़ को घेरना या फिर लिमिट करना, किसी चीज़ को प्रतिबंधित करना, परिसीमन करना, कोई दायरा होना किसी चीज़ का, उसे बोला जाता है सर्कमस्क्राइब्ड। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं limitation, restriction, constraint, restraint. Antonym से allowance, certainty, ease, heart and soul. Example देख लीजिए, the army evidently fears that under him its activities would be severely circumscribed. तो किसी व्यक्ति की नियुक्ति की बात हो रही है कि आर्मी, सेना ये बोल रही है कि उसकी, उसके कंट्रोल में, किसी व्यक्ति के कंट्रोल में जो है उसकी एक्टिविटीज़ जो हैं, जो सेना की सारी प्रक्रियाएं हैं, एक्टिविटीज़ हैं, वो बुरी तरह से उनका परिसीमन हो जाएगा, बुरी तरह से वो प्रतिबंधित हो जाएंगी, मतलब एक सीमित तरीके से सीमित रह जाएंगी जो सारी प्रक्रियाएं होंगी, एक्टिविटीज़ होंगी सेना की, आर्मी की। तो आर्मी को इस तरह का डर था कि उसके नियंत्रण में ऐसी कुछ चीज़ें हो जाएंगी, किसी व्यक्ति की बात कर रही है, कर रहा है, की जा रही है। अगला हमारा शब्द है प्रेसिपिटेटेड। प्रेसिपिटेटेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रेसिपिटेटेड का मतलब आप दो कंटेक्स्ट में, दो संदर्भ में समझ लीजिएगा। प्रेसिपिटेटेड का एक तो मतलब होता है बिना सोचे समझे हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में हम कोई काम करें तो उसे बोला जाएगा प्रेसिपिटेटेड। दूसरा मतलब होता है ऐसी कोई घटना जो कि अप्रत्याशित हो, ऐसा मतलब जो एकदम से घटित हो जाए, अचानक ही कोई चीज़ घटित हो जाना, या फिर अशुभ सूचक होना कोई चीज़ की, मंगल सूचक कोई होने वाली है इवेंट, तो उस कंटेक्स्ट में भी ये वर्ड यूज हुआ है, यूज होता है प्रेसिपिटेटेड। आप दोनों कंटेक्स्ट में याद रख लीजिएगा। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डिपॉजिटेड, एक्सपेडाइट, हर्ल्ड और हेस्टन। एंटोनिम्स है डिले, एजिटेट, ब्लॉक और एनॉय। एग्जाम्पल देख लीजिए, I don't think we should make precipitate decisions, कि मैं, मेरा ये ऐसा बिल्कुल भी विचार नहीं है, मैं ये बिल्कुल भी नहीं सोचता हूँ कि हम इस तरह से हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में डिसीजन लेने चाहिए। अगला हमारा शब्द है डेवोल्यूशन। डेवोल्यूशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। डेवोल्यूशन का मतलब होता है सत्ता का हस्तांतरण होना, जैसे पावर है किसी के पास, विकेंद्रीयकरण होना, मतलब पावर का शुद्ध हिंदी में बोला जाएगा विकेंद्रीयकरण, मतलब टॉप मोस्ट जो कंट्रोल करने वाले बॉडी होती है, कोई डिसीजन मेकिंग वाली कोई बॉडी होती है, तो उनके द्वारा जो अपने उनके जो शक्तियां हैं, पावर्स हैं, उसको मतलब डाउन मोस्ट जो एम्प्लॉयज हैं उनको हस्तांतरित करना, अपनी पावर्स, मतलब विकेंद्रीयकरण करना, उसे बोला जाता है डेवोल्यूशन। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डेलीगेशन, डिजेनरेशन, डिसेंट्रलाइजेशन, हैंडओवर और डिक्लाइन। एंटोनिम्स है रिहेबिलिटेशन, डिसेंसी, एवोल्यूशन, एडवांसमेंट और अपडेशन। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं the devolution of power to the regions. तो इस तरह के रीजन्स की बात की गई कि उनके द्वारा केंद्रीय सरकार के द्वारा सत्ता का हस्तांतरण, मतलब राज्यों को कर दिया जाना, इस तरह के क्षेत्रों को कर दिया जाना। अगला हमारा शब्द है पोग्रम। पोग्रम यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है, इंपॉर्टेंट वर्ड है। पोग्रम का मतलब होता है सामूहिक हत्याकांड होना, कहीं पे बड़ी संख्या में लोगों का मारा जाना, तबाही, बर्बादी, उसे बोला जाता है पोग्रम। पोग्रम के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं मॉसिकर, कार्नेज, स्लॉटर, एनाइलेशन और जेनोसाइड। एंटोनिम्स है एमिटी, अराइवल, काम, केयर और हार्मनी। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं we have not even learned to distinguish between a communal riot. Riot होते हैं जो दंगा फसाद होते हैं, कम्युनल राइट धर्म, धर्म के, धर्म के आधार पे जो दंगे फसाद होते हैं उसे बोला जाएगा communal riot and a pogrom. कि हमें अभी भी ये, हमें, हमें, हमें अभी भी ये सीखना होगा कि जो इस तरह से जो धार्मिक या इस तरह से जो जातिगत आधार पे दंगे फैलाए जाते हैं उनमें और जो सामूहिक हत्याकांड या इस तरह की तबाही या बड़ी संख्या में लोगों का मारा जाना होता है उसके बीच में क्या अंतर है। हमें इस अभी भी ये डिफरेंशिएट करना होगा, अंतर को समझना होगा दोनों के बीच में। अगला हमारा शब्द है क्लैंडेस्टिन। क्लैंडेस्टिन यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड। क्लैंडेस्टिन का मतलब होता है गुप्त तरीके से चोरी छुपे कोई काम करना, और वो ऐसा काम हो जो कि इलीगल हो, अवैध हो, तो ऐसे काम को बोला जाता है क्लैंडेस्टिन। क्लैंडेस्टिन के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं सीक्रेट, अंडरग्राउंड, अंडरकवर और हिडन। एंटोनिम्स है पब्लिक, ओपन, मैनिफेस्ट और विजिबल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं अ कैंडलस्टिन, अ कैंडलस्टिन मीटिंग। तो किसी एक मतलब गुप्त तरीके की कोई मीटिंग की बात की गई है, बैठक की बात कोई की गई है। I hope आपको समझ में आया होगा वर्ड अच्छी तरह से, इंपॉर्टेंट वर्ड है ये क्लैंडेस्टिन। अगला हमारा शब्द है व्हिप अप। व्हिप अप यहाँ पे फ्रेजल वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। व्हिप अप का मतलब होता है किसी को किसी काम के लिए करने के लिए भड़काना, उकसाना, किसी को उत्तेजित करना, प्रवोक करना उसको।
उकसाना भड़काना किसी को, उसे बोला जाता है फ्रेजल वर्ब में व्हिप अप। व्हिप अप के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं stir up, incite, provoke, arouse, inflame. Antonyms है डिस्करेज, डिसवेड और सप्रेस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he accused politicians of whipping, whipping up anti foreign sentiments in order to win right wing votes. तो कोई व्यक्ति ये इल्ज़ाम लगा रहा है पॉलिटिशियंस पे, राजनेता पे, कि वो राइट विंग वोट्स को पाने के लिए, जो इस तरह इनको मतलब अपना समर्थन पाने के लिए वो क्या कर रहे थे, एंटी फॉरेन, एंटी फॉरेन जो सेंटिमेंट्स थे, इस तरह की भावनाएँ जो है वो भड़का रहे थे, क्योंकि उन्हें राइट विंग के जो वोट्स थे वो प्राप्त करने थे। इस तरह का इल्ज़ाम लगाया, लगाया जा रहा है किसी व्यक्ति के द्वारा पॉलिटिशियंस के ऊपर। तो I hope आपका आज का सेशन आपको इन्फॉर्मेटिव, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं vocabulary को और कित-, देखते हैं थोड़ा सा कितना आपको चीज़ें मेमोराइज रही हैं। पहला हमारा, अ, सॉरी ये लास्ट वर्ड था कॉन्ट्रेरी। कॉन्ट्रेरी, अ, हमारा लास्ट वर्ड है। कॉन्ट्रेरी का मतलब होता है विपरीत होना, चीज़ों के प्रतिकूल होना या विरोधी होना, अपोजिट होना, मतलब दो चीज़ों का एक दूसरे के, that is called contrary. Contrary के सिनोनिम से opposite, reverse, opposed, obstinate. Antonym से सिमिलर, लाइक, अलाइक और कोऑपरेटिव। एग्जाम्पल देख लीजिए, I thought it was possible but she took the contrary view. तो ये कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि मैंने सोचा कि ये किया जा सकता है, ये पॉसिबल काम है, परंतु किसी महिला की बात की जा रही है कि वो मुझसे मेल नहीं खाती थी, उसका जो, अ, विचार था वो बिल्कुल मेरे विपरीत था, बिल्कुल प्रतिकूल था। तो रिवाइज कर लेते हैं चीज़ों को फटाफट से। पहला हमारा, अ, वर्ड है, अ, ज्यूरिस्प्रूडेंस। ज्यूरिस्प्रूडेंस का मतलब होता है हमारी जो न्याय व्यवस्था होती है, न्याय प्रणाली, उसे बोला जाता है, या फिर न्याय शास्त्र, उसे बोला जाएगा ज्यूरिस्प्रूडेंस। अगला हमारा शब्द है एजुडिकेट। एजुडिकेट का मतलब होता है न्यायालय के द्वारा, कोर्ट के द्वारा फैसला सुनाया जाना, किसी केस के ऊपर निर्णय देना, उसे बोला गया है एजुडिकेट। अगला हमारा शब्द है डेप्रिकेटेड। डेप्रिकेटेड का मतलब होता है किसी की निंदा करना, अपमानित करना, बुरा भला कहना किसी को, that is called आलोचना करना किसी की, उसे बोला जाएगा डेप्रिकेटेड। अगला हमारा शब्द है डिसकंसर्टिंग। डिसकंसर्टिंग का मतलब होता है किसी को परेशानी में डाल देना, किसी तरह की चिंता में डाल देना, उसे बोला जाता है डिसकंसर्टिंग, या चिंतित हो जाना, परेशान हो जाना, that is called disconcerting. अगला हमारा शब्द है रेवोकेशन। रेवोकेशन का मतलब होता है किसी भी तरह के समझौते को, किसी भी तरह के कानून या नियम को रिवोक करना, कैंसिल करना, रद्द करना, निरस्तीकरण करना, उसे बोला जाता है रेवोकेशन। अगला हमारा शब्द है कॉन्शियस। कॉन्शियस का मतलब होता है हम कोई भी काम कर रहे हैं तो हमारा मन हमें बता देता है कि ये सही है या गलत है, स्वविवेक, उसे बोला जाता है कॉन्शियस। अगला हमारा शब्द है कॉन्सिक्वेंसेज। कॉन्सिक्वेंसेज का मतलब होता है किए गए काम के कोई परिणाम, कोई नतीजे, क्या फल होंगे इसके, क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, उसे बोला जाता है कॉन्सिक्वेंसेज। अगला हमारा शब्द है एपेक्स। एपेक्स का मतलब होता है टॉप मोस्ट बॉडी, जैसे जुडिशरी में सुप्रीम कोर्ट होता है, उसे बोला गया है एपेक्स कोर्ट। किसी भी चीज़ के शिखर पर होना या फिर टॉप मोस्ट पॉइंट पर होना, उसे भी बोला जाएगा एपेक्स।
अगला हमारा शब्द है मिसचीफ। मिसचीफ का मतलब होता है शरारतीपन करना, कोई शरारत करना किसी के साथ, किसी तरह की नटखटपन, उसे बोला गया है मिसचीफ। अगला हमारा शब्द है सरकमस्क्राइब। सरकमस्क्राइब का मतलब होता है लिमिट करना किसी को, सीमांकन करना, परिसीमन करना। यदि हम बाउंड्री की बात कर रहे हैं तो परिसीमन करना, सीमांकन करना या घेराव करना किसी का, या फिर किसी को नियंत्रित करना, लिमिट करना, उसको कंट्रोल करना, that is called circumscribe. अगला हमारा शब्द है प्रेसिपिटेटेड। प्रेसिपिटेटेड मैंने दो कंटेक्स्ट में आपको बताया। पहला, ऐसी कोई घटना जो कि, अ, कोई बुरी घटना हो, अप्रिय घटना हो और घटने वाली हो, या फिर हम बोल सकते हैं बहुत हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में कोई कार्य करना, that is called precipitate या प्रेसिपिटेटेड। अगला हमारा शब्द है डेवोल्यूशन। डेवोल्यूशन का मतलब होता है पावर का, सत्ता का टॉप मोस्ट, मतलब जो बैठे हैं लोगों पर, जिनका काम पॉलिसीज फ्रेम करना है, तो उनके द्वारा अपनी पावर का जो हस्तांतरण है निचले स्तर पे जो उनके अंडर सबॉर्डिनेट्स होते हैं उनको पावर का हस्तांतरण करना, सत्ता का हस्तांतरण करना, उन्हें पावर्स देना, उसे बोला गया है, मतलब डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी इसे बोला जाता है, that is called devolution. अगला हमारा शब्द है पोग्रम। पोग्रम का मतलब होता है बड़ी संख्या में लोगों का मारा जाना, सामूहिक हत्याकांड, नरसंहार, उसे बोला गया है पोग्रम। अगला हमारा शब्द है कैंडल, क्लैंडिस, क्लैंडेस्टिन। क्लैंडेस्टिन होता है गुप्त तरीके से कोई कार्य करना और मोस्ट प्रोबेबली ऐसा कार्य हो जो कि इलीगली हो, अवैध रूप से कोई कार्य करना, चोरी छिपे, उसे बोला गया है क्लैंडेस्टिन। अगला हमारा शब्द है व्हिप अप। व्हिप अप का मतलब होता है किसी को उकसाना, किसी काम को करने के लिए भड़काना, उत्तेजित करना, उसे बोला गया है व्हिप अप। और लास्ट हमारा वर्ड है कॉन्ट्रेरी। कॉन्ट्रेरी का मतलब होता है प्रतिकूल होना, किसी के विपरीत होना, बिल्कुल उल्टा होना, उसे बोला जाता है कॉन्ट्रेरी। तो ये लास्ट वर्ड था आज के the Hindu editorial vocabulary का। आई होप आपको सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, थोड़ा बहुत कुछ सीखा होगा आपने वीडियो से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर तक वीडियो को लाइक नहीं किया, हो सकता, हो सके तो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.